स्वागत है दोस्तों आप सभी का AK india में। दोस्तों ये है सेट चौसठ Bihar Police sub inspector and constable exam 2019 के लिए। दोस्तों आप सभी को पता है कि अभी Express Question के हम ये सीरीज चला रहे हैं आप सभी के साथ, जिसमें मैं 10 मिनट में आप लोगों के साथ 100 क्वेश्चन यहाँ कवर करने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए, KHABRI पे AK india और रेलवे एग्जाम को फॉलो कर लीजिए। अनअकैडमी पे आप लोगों के लिए जल्दी लाइव क्लासेज आने वाली है। सारे सोशल मीडिया के लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो आप लोग Telegram ग्रुप में जुड़ सकते हो। ठीक है, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है कि हरियाणा का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? तो दोस्तों हरियाणा का जो कुल वर्ग जो क्षेत्रफल है दोस्तों वो है चौवालीस हजार दो सौ बारह स्क्वायर किलोमीटर। दूसरा प्रश्न है कि हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो दोस्तों पंडित भगवत दयाल शर्मा हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे। तीसरा प्रश्न है किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? तो दोस्तों ये चीन होगा। काफी सारे लोगों ने सवाल का जवाब दिया था, लेकिन मैक्सिमम मैंने देखा था दो से तीन लोगों ने ही इसका सही जवाब दिया था। तो दोस्तों आज भी मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछूँगा जिसका जवाब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना होगा। दोस्तों अगला हमारा प्रश्न है कि बैरोमीटर का पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक होता है? दोस्तों बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट तूफान का सूचक होता है। अगला प्रश्न है कि भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है? तो दोस्तों भारतीय मरुस्थल का नाम थार है। अगला प्रश्न है कि काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में है? दोस्तों काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य असम में स्थित है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? दोस्तों पृथ्वी जो अपनी धुरी पे है वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। दोस्तों अगला प्रश्न की बात करें, उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? दोस्तों उज्जैन जो है शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक होती है? तो दोस्तों ये है चांदी। अगला प्रश्न है कि गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो ये है मीथेन। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये किसने कहा था? ये नारा स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा, ऐसा लोकमान्य तिलक ने कहा था। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? दोस्तों राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव का जो अवधि होता है वो छह वर्षों के लिए होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि हिंदी भाषा कौन सी लिपि की है? देखो ये प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा जा चुका प्रश्न है कि हिंदी भाषा की जो लिपि होता है दोस्तों वो है देवनागरी। अगला प्रश्न है कि हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? दोस्तों हमारी आकाशगंगा का नाम दूध मेखला या मिल्की वे है। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आप लोगों के साथ कवर करवाया है। अगला प्रश्न है कि हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन था? दोस्तों हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र जो था दोस्तों वो था उदंत मार्तंड। ये नाम याद रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण ये सवाल रहेगा। दोस्तों अगला प्रश्न है कि तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई थी? देखो दोस्तों, जो रामचरितमानस था जिसे तुलसीदास द्वारा लिखा गया था वो अवधी भाषा में लिखा गया था। अगला प्रश्न है कि हरियाणा के राजकवि कौन कहलाते हैं दोस्तों? तो ये है उदय भानु हंस। दोस्तों बात करते हैं अगला प्रश्न है कि आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? देखो दोस्तों, आधुनिक ओलंपिक की शुरुआत यहाँ पूछा जा रहा है, तो दोस्तों ये एथेंस जो कि यूनान में पड़ता है अठारह सौ छियानवे ईस्वी से शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है कि भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों? तो ये हॉकी में। अगला प्रश्न है कि भारत के भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहां और कब जीता था? दोस्तों ये उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में मॉस्को में जीता था। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? दोस्तों ओलंपिक खेलों का आयोजन जो है वो चार वर्ष, चार वर्षों में एक बार होता है। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का जो मुख्यालय है वो लुसान स्विट्जरलैंड में स्थित है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि सन 2012 में ओलंपिक खेल कहाँ हुआ था? दोस्तों लंदन में हुआ था। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं दोस्तों? तो ओलंपिक ध्वज में कुल पांच गोले होते हैं, कुछ इस तरीके का वो गोले होते हैं, ठीक है। तो इसे भी आप देखना जरूर, ठीक, क्योंकि काफी महत्वपूर्ण सवाल है और आपके एग्जाम में पूछे जाए तो आप कंफ्यूज हो सकते हो। अगला प्रश्न है कि एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? देखो दोस्तों, एक ओलंपिक में सर्वाधिक जीतने वाले जो पदक है वो है माइकल फिलिप्स। इनका नाम आप लोग याद रखिएगा, महत्वपूर्ण होगा आप लोगों के लिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगला प्रश्न है कि सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ होगा? देखो दोस्तों, सन 2020 की जो ओलंपिक खेल है वो दोस्तों टोक्यो जापान में होगा। काफी महत्वपूर्ण करंट अफेयर की सवाल आप लोगों के लिए रहेगा। अगला प्रश्न है कि सन 2012 ईस्वी के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली सानिया नेहवाल का संबंध किस खेल से है? दोस्तों 2012 में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली सानिया नेहवाल का संबंध बैडमिंटन से है। अगला प्रश्न है कि भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? दोस्तों भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार सन 1900 ईस्वी में भाग लिया था। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन सी थी? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा कर्णम मल्लेश्वरी। ओलंपिक खेलों में जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि बैक टू द वेदास, वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था दोस्तों? तो ये इसे जो नारा था दोस्तों वेदों की ओर लौटो वो महर्षि दयानंद ने दिया था, ठीक है। ये काफी महत्वपूर्ण रहेगा आप लोगों के लिए, तो जो भी नारे हैं दोस्तों उसे आप जरूर एक बार देख लीजिएगा, काफी महत्वपूर्ण होंगे आपके एग्जामिनेशन के लिए। दोस्तों अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने किया था? देखो दोस्तों जो झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना श्यामलाल गुप्त पार्षद ने किया था। अगला प्रश्न है कि पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है दोस्तों? तो ये होता है कैल्शियम के कारण। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा गुर्दा, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? दोस्तों ये है प्रोफेसर अमर्त्य सेन। जी हाँ दोस्तों, प्रोफेसर अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। अब आप लोग दोस्तों कमेंट सेक्शन में बताइए कि अभी रिसेंटली अर्थशास्त्र में किसे नोबेल प्राइज दिया गया है 2019 का, जो कि भारतीय हैं। कमेंट सेक्शन में आप लोग इसका जवाब जरूर बताइएगा, क्योंकि काफी महत्वपूर्ण सवाल रहेगा आपकी एग्जामिनेशन के लिए। दोस्तों अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि भारत का रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात रहते हैं? दोस्तों इसका सही जवाब है शहनाई। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अपना अगला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि भारत में अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो सी राजगोपालचारी भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। अगला प्रश्न है कि भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग में किया गया था? तो दोस्तों ये रूस से किया गया था। अगला प्रश्न है उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है दोस्तों? तो इसका हिमाद्री नाम है। अगला प्रश्न है कि विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? जापान की जुनको तेबई। जापान की जो जुनको तेबई थी दोस्तों वो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला थी। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, पीलिया किस अंग का रोग होता है दोस्तों? देखो जो पीलिया होता है वो यकृत और लीवर का रोग होता है। अगला प्रश्न है कि द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है दोस्तों? ये पास्कल के नियम से संबंधित है। जो द्रव होता है सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है। अगला प्रश्न को बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि क्लोरोफिल की खनिज घटक क्या है? दोस्तों क्लोरोफिल का खनिज घटक जो होता है वो मैग्नीशियम होता है। अगला प्रश्न है कि एलपीजी गैस में क्या होता है? दोस्तों एलपीजी गैस में ब्यूटेन होता है। अगला प्रश्न है किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा? तो दोस्तों ये होगा जेम्स प्रिंसेप। अगला प्रश्न है किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था दोस्तों? तो इसका सही जवाब होगा उपगुप्त। जी हाँ दोस्तों, बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में आकर के अशोक ने उपगुप्त के प्रभाव में आकर के अशोक ने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? दोस्तों अकबर जो था वो अशिक्षित था, उसने कोई भी शिक्षा ग्रहण नहीं किया था। अगला प्रश्न है कि अमृतसर शहर की स्थापना किसने किया था? महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, अमृतसर शहर की स्थापना की बात करें तो गुरु रामदास ने इसे स्थापित किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? दोस्तों गदर पार्टी के जो संस्थापक थे लाला हरदयाल थे। अगला प्रश्न है कि सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू किया था? तो दोस्तों जो लंगर प्रथा है उसे गुरु अंगद देव ने इसे शुरू किया था। अगला प्रश्न है कि प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो दोस्तों ये ऋग्वेद है। हमारा चार वेद होता है, आप सभी को भी पता होगा। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं अभी 50 क्वेश्चन और बाकी है, ठीक है। अभी दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं KHABRI पे भी इसी तरह के Important question answer आप सभी के साथ शेयर किया जाता है, जहां पर आप लोगों को ऑडियो में सीखने को मिलता है Question Answer। तो दोस्तों आप लोग KHABRI पे आ सकते हो, वहां पर मैं आप लोगों के लिए डेली करंट अफेयर, आपको Important question answer रेलवे और Bihar Police से रिलेटेड मैं अपलोड कर रहा हूँ। साथ ही Telegram ग्रुप में ज्वाइन होकर के दोस्तों आप लोग हमारे पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हो। तो लिंक जो है दोस्तों आप लोगों को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हो। और हाँ, KHABRI आप लोगों के लिए काफी यूजफुल होगा, तो KHABRI पे आप लोग आइए और आप लोगों का बहुत स्वागत करेगा ये AK india, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों हाँ, प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या आप लोगों को एक्सप्रेस 100 क्वेश्चन का दोस्तों ये सीरीज आगे तक चाहिए, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों अगला हमारा प्रश्न है कि किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया था? इसका सही जवाब होगा मोहम्मद बिन तुगलक ने। अगला प्रश्न है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुआ? दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना जो थी उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में प्रारंभ हुआ। अगला प्रश्न है कि चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? दोस्तों जो चीनी यात्री हेनसांग था वो नालंदा विश्वविद्यालय में अपना अध्ययन यहाँ पर किया था। देखो दोस्तों कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है कि जो हेनसांग था वो किस देश से रिलेटेड था, तो वो चीन से रिलेटेड था, ठीक है। अब देखो दोस्तों अगला प्रश्न है कि कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? तो जो ओ होता है दोस्तों, रक्त समूह ओ होता है, ब्लड ग्रुप जो ओ होता है वो सर्वदाता कहलाता है। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती है? तो मनुष्य के शरीर में 206 हड्डियां होती है। अगला प्रश्न है कि सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सूर्य के प्रकाश से हमें विटामिन डी प्राप्त होती है। अगला प्रश्न है कि मादा एनोफिलीज मच्छर को काटने से कौन सा रोग होता है? तो इसका मलेरिया रोग होता है, ठीक है। मादा जो एनोफिलीज मच्छर होती है उसे काटने से मलेरिया रोग होता है। अगला प्रश्न है कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों टेलीफोन का जो आविष्कार था अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगला प्रश्न को देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि प्रकाश की गति कितनी होती है? दोस्तों यहाँ प्रकाश की गति पूछा जाए तो प्रकाश की गति 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। इस डाटा को आप याद रखिएगा, कई एक बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया था? दोस्तों पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है सबसे पहले कॉपरनिकस ने इसे बताया था। अगला प्रश्न है कि प्रकाश सब वर्ष जो है किसका किससे संबंध रखता है? दोस्तों वो खगोलीय दूरी से रखता है। प्रकाश वर्ष जो है दोस्तों खगोलीय दूरी से संबंधित रखता है। जो भी डिस्टेंस खगोल में जो स्पेस में नापा जाता है वो प्रकाश वर्ष में ही नापा जाता है। अगला प्रश्न है कि स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों स्वर्ण मंदिर अमृतसर में स्थित है। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद में है। कुतुब मीनार कहाँ है? तो दिल्ली में है। और गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो वो मुंबई में है। देखो दोस्तों सारे क्वेश्चन मैं जल्दी जल्दी इसलिए करवा रहा हूँ ताकि टाइम कम है और 10 मिनट में 100 क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के साथ यहाँ करवाना है। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको वीडियो में बताया कि एक्सप्रेस ये क्वेश्चन होगा आप लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा आपके Bihar Police एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो मुंबई में है। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में है। ताजमहल कहाँ स्थित है? आगरा में है। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो सिंगापुर में किया गया था। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों पांच सितंबर को हर एक साल जो है शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में माना जाता है? दोस्तों तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पे दोस्तों हर एक वर्ष 29 अगस्त को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये 5 जून को मनाया जाता है। जितने भी महत्वपूर्ण डेट्स होते हैं दोस्तों वो जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा चुके प्रश्न है, वैसे ही क्वेश्चन आप सभी के साथ लेकर के आया हूँ। अगला प्रश्न है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? दोस्तों महात्मा गांधी ने दिया था। अगला प्रश्न है कि जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। ठीक है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। अब देखो दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने एक और नारा दिया था, दिल्ली चलो का नारा इन्होंने ही दिया था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और हमारा अगला प्रश्न है कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो दयानंद सरस्वती ने दिया था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। आराम हराम है का नारा किसने दिया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने। और जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था। तो इस पॉइंट को भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगला प्रश्न को और बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि मारो फिरंगी को नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका सही जवाब होगा मंगल पांडे ने। मारो फिरंगी का नारा मंगल पांडे ने दिया था। अगला प्रश्न है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना जोर कितना बाजू कातिल में है का नारा किसने दिया था दोस्तों? तो राम प्रसाद बिस्मिल्लाह ने दिया था। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू कातिल में है। दोस्तों अभी आप लोगों को अपना पूरा दम लगाना है, इसी नारे के साथ अपने Bihar Police के पूरी अच्छे से तैयारी करना है। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न को देखते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है दोस्तों? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा राजा राम मोहन राय का। अगला प्रश्न है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया? तो दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी ने किया इसको। दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? काफी इजी सवाल है दोस्तों, हर एक साल 2 अक्टूबर को। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? तो मोहनदास करमचंद गांधी। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था? काफी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछा जा चुका प्रश्न है और हमेशा अक्सर पूछा जाता है हर एक एग्जाम में कि गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दिया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप लोगों के लिए क्वेश्चन होगा। अगला प्रश्न है कि माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन थे? तो दोस्तों महात्मा गांधी जी थे। ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? दोस्तों भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न है। अगला प्रश्न है कि फिल्म के क्षेत्र में दिए जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? दोस्तों इसका सही जवाब होगा दादा साहब फाल्के पुरस्कार। अगला प्रश्न है कि भारत का सर्वोच्च वीरता पदक का नाम बताइए। तो दोस्तों ये है परमवीर चक्र। भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार वीरता पदक है परमवीर चक्र। अगला दोस्तों अगला प्रश्न है कि भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? दोस्तों तो कालिदास को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स बेबेज को। अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो दोस्तों ये थे यूरी गगरिन, जो कि रूस की थी। अगला प्रश्न है कि चंद्रमा पर कदम रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग थी। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देख लेते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो राकेश शर्मा थे। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है जी और इसे कब छोड़ा गया था? तो दोस्तों ये है आर्यभट्ट, उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में इसे छोड़ा गया था। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन थे? दोस्तों तो ये है तजनी मोहम्मद बंदे। मैंने इसे कल बताया था आप लोगों को, तो कुछ लोग का कमेंट था कि सर इसका नाम आप लोग बता दीजिएगा, तो दोस्तों मैंने यहाँ आप लोगों को बताया। अब देखो अगला प्रश्न है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों ये आठ मार्च को मनाया जाता है। अब दोस्तों आप लोगों से मैं यहाँ क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। टुडे का क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन ऑफ द डे है यहाँ पर कि कौन सी ग्रंथि जो है इंसुलिन स्रावित करता है। आप लोगों को आंसर इसका कमेंट सेक्शन में बताना है। और दोस्तों जो मैंने आपसे कल क्वेश्चन पूछा था कि किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है दोस्तों, तो इसका सही जवाब होगा चीन। जिन्होंने सही जवाब दिया था काफी बढ़िया, गुड। और हाँ, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों आप इसे W W dot A K India job dot com के ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली गूगल पे इसे टाइप करना दोस्तों और यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, KHABRI पे एक इंडिया और रेलवे एग्जाम को फॉलो कर लीजिए। साथ ही दोस्तों अनअकैडमी पे आप लोगों की क्लासेस जल्दी स्टार्ट होने वाली है, तो आप लोग दोस्तों अनअकैडमी पे भी वेट कर सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें।